नमस्कार, विजन आईएएस के न्यूज़ टुडे के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस अंक में हम आपके लिए लेकर आए हैं यूपीएससी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण कुछ अहम खबरें। इस अंक के साथ मैं हूं दिव्या सिंह। आइए सबसे पहले बात करते हैं इस अंक की हेडलाइंस के बारे में। संयुक्त राष्ट्र मरुस्थलीकरण रोकथाम अभिसमय यानी यूएनसीसीडी के पक्षकारों का पंद्रहवां सम्मेलन संपन्न हो गया है। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की लर्निंग गाइड में एलजीबीटीआईक्यू प्लस वर्कर्स के प्रति भेदभाव समाप्त करने और उनके लिए विशेष नीतियां बनाने के लिए कहा गया। विश्व मौसम विज्ञान संगठन ने वर्ष 2021 के लिए वैश्विक जलवायु स्थिति रिपोर्ट जारी की। प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद ने भारत में असमानता की स्थिति रिपोर्ट जारी की। कर चोरी के संदेह में कंपनियों पर जनरल एंटी अवॉइडेंस रूल्स के तहत जांच शुरू हो गई है और सार्वभौमिक बुनियादी आय योजना के क्रियान्वयन में बाधाएं आ रही हैं। और आइए अब खबरों पर विस्तार से चर्चा करते हैं। इस अंक की सबसे पहली खबर पर्यावरण संरक्षण से संबंधित है। संयुक्त राष्ट्र मरुस्थलीकरण रोकथाम अभिसमय यानी यूएनसीसीडी के पक्षकारों का पंद्रहवां सम्मेलन संपन्न हो गया है। इस अभिसमय को वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में अपनाया गया था। मरुस्थलीकरण और सूखे के प्रभावों को संबोधित करने वाला ये कानूनी रूप से बाध्यकारी एकमात्र अंतर्राष्ट्रीय समझौता है। भारत भी इस समझौते का एक हस्ताक्षरकर्ता देश है। अब इस सम्मेलन के बाद जो कुछ निष्कर्ष सामने आए हैं उनमें कुछ नई प्रतिबद्धताएं हैं, जैसे कि वर्ष 2030 तक एक अरब हेक्टेयर निम्नीकृत यानी कि डिग्रेड हो चुकी भूमि के पुनर्स्थापन में तेजी लाई जाएगी। ये कार्य डेटा संग्रह और निगरानी में सुधार के जरिए किया जाएगा। वर्ष 2022-24 के लिए सूखे पर एक अंतर सरकारी कार्य समूह की स्थापना की जाएगी। ये समूह सूखा प्रबंधन की प्रतिक्रियात्मक पद्धति की जगह यानी कि सूखा होने से पहले ही उन स्थितियों को भांप करके पहले से ही उपाय करने में मदद करेगा। इन प्रतिबद्धताओं के तहत मरुस्थलीकरण और भूमि निम्नीकरण की वजह से जबरन प्रवास और विस्थापन की समस्या को संबोधित किया जाएगा। इसके लिए ऐसे सामाजिक और आर्थिक अवसर पैदा किए जाएंगे जो ग्रामीण लोचशीलता और आजीविका की स्थिरता को बढ़ावा देंगे। इसके अलावा प्रभावी भूमि पुनर्स्थापन के लिए महत्वपूर्ण सहायक के रूप में भूमि प्रबंधन में महिलाओं की भागीदारी को बढ़ाया जाएगा। कोप 15 में जो नई घोषणाएं की गई हैं उनमें शामिल है आबिदजान आह्वान। इसे दीर्घकालिक पर्यावरणीय संधारणीयता को बढ़ावा देने के लिए राष्ट्रीय अध्यक्षों और सरकार प्रमुखों ने जारी किया है। भूमि के सफलतापूर्वक पुनर्स्थापन के लिए लैंगिक समानता प्राप्त करने पर आबिदजान घोषणा जारी की गई है। कोप 15 भूमि जीवन और विरासत घोषणा यूएनसीसीडी की प्रमुख रिपोर्ट वैश्विक भू परिदृश्य दो के निष्कर्षों को संबोधित करती है। इसके अलावा अन्य पहलें हैं भूमि के लिए व्यवसाय पहल। इसका उद्देश्य इस पहल में भाग लेने वाली कंपनियों के द्वारा भू निम्नीकरण तटस्थता की दिशा में की गई प्रतिबद्धताओं को स्पष्ट करना है। ये प्रतिबद्धता आपूर्ति श्रृंखला और निगमित सामाजिक उत्तरदायित्व यानी सीएसआर गतिविधि दोनों में स्पष्ट होनी चाहिए। इसके अलावा साहेल सोर्सिंग चैलेंज, इस पहल के तहत ग्रेट ग्रीन वॉल विकसित करने वाले समुदायों की प्रगति की निगरानी करने, रोजगार सृजित करने और अपनी उपज का व्यवसायीकरण करने के लिए प्रौद्योगिकी का उपयोग करने में सक्षम बनाया जाएगा। ग्रेट ग्रीन वॉल अफ्रीकी नेतृत्व वाला आंदोलन है। इसका उद्देश्य अफ्रीका की संपूर्ण चौड़ाई में 8000 किलोमीटर में विश्व का प्राकृतिक आश्चर्य विकसित करना है। इसके अलावा ड्राउटलैंड ये यूएनसीसीडी का नया जागरूकता अभियान है। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की लर्निंग गाइड में L G B T I Q plus workers के प्रति भेदभाव समाप्त करने और उनके लिए विशेष नीतियां बनाने के लिए कहा गया है। आईएलओ ने अपनी रिपोर्ट में L G B T I Q plus workers द्वारा सामना किए जाने वाले भेदभाव और इसकी आर्थिक लागत पर प्रकाश डाला है। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि L G B T I Q हमारे समाज का ही एक ऐसा समुदाय है जो वर्षों से हाशिए पर है और ऐसे में आईएलओ की ये रिपोर्ट बहुत ही महत्वपूर्ण हो सकती है। आईएलओ ने इस समुदाय द्वारा कार्यस्थल पर उत्पीड़न और अपवर्जन को समाप्त करने के लिए एक राष्ट्रीय नीति तैयार करने और श्रम कानूनों की समीक्षा करने का आह्वान किया है। L G B T I Q plus का मतलब है lesbian, gay, bisexual, transgender, intersex और क्वेर। लर्निंग गाइड के मुख्य निष्कर्षों में कहा गया है कि विश्व भर में L G B T I Q plus व्यक्तियों को कार्यस्थल पर उत्पीड़न, हिंसा, भेदभाव और असमान व्यवहार का सामना करना पड़ता है। वर्ष 2021 तक केवल 29 देशों ने कानूनी रूप से समलैंगिक विवाह को मान्यता दी है, वहीं 34 देशों ने समलैंगिक सहजीवन को मान्यता प्रदान की है। वर्ष 2020 तक संयुक्त राष्ट्र संघ के 81 सदस्य देशों ने नियोजन में लैंगिक रुझान के आधार पर भेदभाव के खिलाफ सुरक्षा प्रदान की है। हालांकि L G B T I Q plus अब भी सामाजिक सुरक्षा की कमी, सामाजिक बहिष्कार आदि का सामना कर रहे हैं। आईएलओ ने कई सुझाव भी दिए हैं, जैसे कि L G B T I Q plus के समावेशन को मापा जाना चाहिए। इससे लागू किए जा रहे उपायों और नीतियों के प्रभावी होने के बारे में पता लगाया जा सकेगा। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम और विश्व बैंक द्वारा L G B T I Q plus समावेशन सूचकांक जारी किया जाता है। ये सूचकांक 5 आयामों पर आधारित है: शिक्षा, स्वास्थ्य, व्यक्तिगत सुरक्षा और हिंसा, आर्थिक कल्याण तथा राजनीतिक भागीदारी और नागरिक भागीदारी। इसके अलावा आईएलओ का मानना है कि कार्रवाई त्रिपक्षीय आधार पर होनी चाहिए। पहला होनी चाहिए सरकार के आधार पर। इसके तहत सरकार कार्य की भेदभाव रहित प्रकृति सुनिश्चित करने के लिए कानूनी, नीतिगत और सामाजिक रूपरेखा प्रदान कर सकती है। दूसरी होनी चाहिए नियोक्ता स्तर पर, क्योंकि नियोक्ता सुरक्षित और अनुकूल परिवेश वाला कार्यस्थल सुनिश्चित कर सकते हैं। और तीसरी कार्रवाई हो सकती है कामगारों के संगठनों द्वारा। ये संगठन L G B T I Q plus समुदायों के कामगारों को संगठित होने में मदद कर सकते हैं। साथ ही उन्हें संघ बनाने की स्वतंत्रता के अधिकार का प्रयोग करने और सामूहिक सौदेबाजी में शामिल होने में मदद कर सकते हैं। ऐसे में भारत ने इस सुभेद्य वर्ग के लिए कई अधिकारों का विकास किया है, जैसे कि नाज फाउंडेशन बनाम राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली मामले के तहत उच्च न्यायालय ने ये माना कि भारतीय दंड संहिता की धारा 377 संविधान के अनुच्छेद 14, 15, 19 और 21 द्वारा दिए गए अधिकारों का उल्लंघन करती है। राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण बनाम भारत संघ मामले के तहत उच्चतम न्यायालय ने ट्रांसजेंडर समुदाय को थर्ड जेंडर का दर्जा दिया। वहीं नवतेज सिंह जौहर बनाम भारत संघ मामले के तहत उच्चतम न्यायालय ने धारा 377 को असंवैधानिक करार दिया। मगर सरकार के स्तर पर ट्रांसजेंडर व्यक्ति अधिकारों का संरक्षण अधिनियम 2019 लाया गया। ये अधिनियम ट्रांसजेंडर व्यक्तियों के अधिकारों की सुरक्षा और उनके कल्याण का प्रावधान करता है। और अगली खबर मौसम विज्ञान से संबंधित है। विश्व मौसम विज्ञान संगठन ने वर्ष 2021 के लिए वैश्विक जलवायु स्थिति रिपोर्ट जारी की है। ये वार्षिक रिपोर्ट कई जलवायु संकेतकों के बारे में विवरण देती है, जिसमें शामिल है तापमान, महासागरीय ऊष्मा, महासागरीय अम्लीकरण, समुद्र के स्तर में वृद्धि, समुद्री बर्फ हिमनद के बारे में और चरम मौसम के बारे में जानकारी देती है। ये जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल यानी आईपीसीसी की छठी आकलन रिपोर्ट की पूरक रिपोर्ट है। डब्ल्यूएमओ संयुक्त राष्ट्र की एक विशेष एजेंसी है। इस संगठन के सदस्यों में भारत सहित एक सौ तिरानवे देश और राज्य क्षेत्र शामिल हैं। इस रिपोर्ट के मुख्य निष्कर्षों की बात करें तो चार प्रमुख जलवायु परिवर्तन संकेतकों ने वर्ष 2021 में नए रिकॉर्ड स्थापित किए। ग्रीन हाउस गैस सांद्रता, समुद्र के स्तर में वृद्धि, महासागरीय ऊष्मा और महासागरीय अम्लीकरण इसमें शामिल हैं। रिपोर्ट के मुताबिक वर्ष 2021 में वैश्विक औसत तापमान वर्ष 1850 से 1900 के पूर्व औद्योगिक औसत से लगभग 1.11 से 0.13 डिग्री सेल्सियस ज्यादा था। आपको बता दें कि पिछले सात वर्ष यानी कि 2015 से 2021 सबसे गर्म वर्ष रहे हैं। रिपोर्ट के मुताबिक वैश्विक औसत समुद्र स्तर वर्ष 2021 में एक नए रिकॉर्ड उच्च स्तर पर पहुंच गया था। वर्ष 2013 से 2021 की अवधि में इसमें प्रति वर्ष औसतन 4.5 मिलीमीटर की वृद्धि हुई है। लगभग पूरे भारतीय तट के साथ समुद्र का स्तर शून्य और 2.5 मिलीमीटर प्रति वर्ष की दर से बढ़ रहा है। ये वैश्विक औसत से ज्यादा तीव्र गति है। जल मौसम संबंधी खतरों के कारण सबसे अधिक आंतरिक विस्थापन वाले देश हैं चीन, वियतनाम और फिलीपींस। इसके अलावा रिपोर्ट में ये भी निष्कर्ष है कि अंटार्कटिक के ऊपर ओजोन छिद्र असामान्य रूप से बड़ा और गहरा था। इसके दो मुख्य कारण थे, मजबूत और स्थिर ध्रुवीय भंवर यानी कि पोलर वर्टेक्स और निचले समताप मंडल में औसत से अधिक ठंडी जलवायु।
अगली खबर असमानता पर आधारित है। प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद ने भारत में असमानता की स्थिति रिपोर्ट जारी की। ये रिपोर्ट इंस्टीट्यूट फॉर कॉम्पिटिटिवनेस ने तैयार की है। ये रिपोर्ट भारत में असमानता की प्रवृत्ति और गहराई के समग्र विश्लेषण को प्रदर्शित करती है। ये रिपोर्ट स्वास्थ्य, शिक्षा, पारिवारिक विशेषताओं, आय वितरण और श्रम बाजार की गतिशीलता में असमानताओं पर जानकारी एकत्र करती है। असमानता से मतलब है संसाधनों और अवसरों के असमान वितरण से। ये गरीबी और अभाव को बढ़ावा देती है। ये रिपोर्ट आवधिक श्रम बल सर्वेक्षण, राष्ट्रीय परिवार और स्वास्थ्य सर्वेक्षण और एकीकृत जिला शिक्षा सूचना प्रणाली से प्राप्त किए गए आंकड़ों पर आधारित है। इस रिपोर्ट के मुख्य निष्कर्षों में कहा गया है कि पच्चीस हजार रुपये का मासिक वेतन पाने वाला भारतीय देश के शीर्ष 10 प्रतिशत कमाने वालों में शामिल है। रिपोर्ट के मुताबिक भारत में ट्रिकल डाउन सिद्धांत विफल रहा है। देश के शीर्ष एक प्रतिशत अर्जक की आय वर्ष 2017-18 से वर्ष 2019-20 के दौरान 15 प्रतिशत बढ़ी है, जबकि निचले 10 प्रतिशत की आय एक प्रतिशत घट गई है। इसके अलावा शीर्ष एक प्रतिशत अर्जक लोग देश की कुल आय का 6 से 7 प्रतिशत कमाते हैं। वहीं शीर्ष 10 प्रतिशत अर्जक लोग कुल एक तिहाई आय में हिस्सेदारी रखते हैं। वर्ष 2019-20 में रोजगार की स्थिति भी कुछ इस तरीके से रही कि स्वनियोजित कामगार 45.78 प्रतिशत थे, वेतनभोगी कर्मचारी 33.5 प्रतिशत और अनौपचारिक कामगार 20.71 प्रतिशत थे। स्वास्थ्य, शिक्षा और पारिवारिक स्थितियों में उल्लेखनीय सुधार दर्ज किया गया है। इसके अलावा स्वास्थ्य केंद्रों की संख्या, स्कूलों में जल और स्वच्छता सुविधाएं, सुरक्षित पेयजल और घरों में विद्युत आपूर्ति में सुधार हुआ है। पोषाहार की कमी अभी भी एक प्रमुख चिंता का विषय बनी हुई है और इसीलिए रिपोर्ट में कुछ रिकमेंडेशंस यानी सिफारिशें भी की गई हैं, जैसे कि स्थिति जानने और संपूर्ण कल्याण को कैसे बढ़ावा दिया जाए, इसके लिए नियमित अभ्यास की जरूरत है। इसमें सीखने की बुनियादी क्षमता और संख्यात्मक सूचकांक तथा ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स को प्रोत्साहित किया जाना चाहिए। गरीबों की स्थिति में सुधार लाने के लिए दीर्घावधिक विकास के साथ शिक्षा तक समान पहुंच सुनिश्चित की जाए और अधिक रोजगार पैदा किए जाएं। इसके अलावा सामाजिक सेवाओं और सामाजिक क्षेत्र के लिए व्यय का अधिक प्रतिशत आवंटित किया जाए। इससे सर्वाधिक सुभेद्य आबादी को आकस्मिक खतरों से बचाया जा सकेगा और उन्हें गरीबी में जाने से रोका जा सकेगा। अत्यधिक मजबूत स्तरों को स्थापित किया जाना चाहिए। इससे एक वर्ग से दूसरे वर्ग में अंतर स्पष्ट हो सकेगा। इससे एक वर्ग से बाहर जाने वालों और उसमें प्रवेश करने वालों की निगरानी सही से हो सकेगी। रिपोर्ट में सिफारिश की गई कि न्यूनतम आय बढ़ाने और सार्वभौमिक बुनियादी आय यानी यूनिवर्सल बेसिक इनकम की शुरुआत करने से आय अंतराल को कम किया जा सकता है। इसके अलावा ये कहा गया कि मनरेगा जैसी योजना शहरों में भी शुरू की जानी चाहिए। मनरेगा मांग आधारित है और रोजगार की गारंटी प्रदान करता है।
अगली खबर पेपर थ्री के टॉपिक करारोपण से संबंधित है। कर चोरी के संदेह में कंपनियों पर जनरल एंटी अवॉइडेंस रूल्स के तहत जांच शुरू हो गई है। राजस्व विभाग ने गार के तहत उन कंपनियों और संस्थाओं की जांच शुरू की है जो करों का भुगतान करने से बचने के लिए नए तरीकों का इस्तेमाल कर रही है। गार दुरुपयोग रोकने वाला प्रावधान है। कर अधिकारी इस प्रावधान का उपयोग कर से बचने की अस्वीकार्य प्रथाओं को रोकने के लिए करते हैं। अधिकतर विकसित या परिपक्व अर्थव्यवस्थाएं इस नियम का उपयोग करती हैं। भारत में इसे पहली बार वर्ष 2012 में उपयोग किया गया था। आयकर अधिनियम 1961 के तहत ये 1 अप्रैल 2017 को लागू हुआ था। इसका प्रभावी कार्यान्वयन इस वर्ष शुरू हुआ है। इस वर्ष इसके कार्यान्वयन के लिए एक पैनल का गठन किया गया था। इससे ये सुनिश्चित किया जा सकेगा कि गार के प्रावधानों को निष्पक्ष रूप से लागू किया जाए, न कि विषय परक रूप से। ये अंतिम उपाय रूपी प्रावधान है। इसका उपयोग उन गैर कानूनी प्रथाओं को रोकने के लिए भी किया जा सकता है जो कर कानूनों के उद्देश्यों को कमजोर करती हैं, जैसे कानून का अनुचित उपयोग या दुरुपयोग। भारत में गार की शुरुआत से पहले इस तरह के लेन देन से निपटने के लिए न्यायिक निर्णयों और ट्रांसफर प्राइसिंग विनियमों सहित स्पेसिफिक एंटी अवॉइडेंस रूल्स की मदद ली जाती थी। गार के लाभ ये हैं कि ये कर चोरी में निहित खामियों को दूर करके कर प्रणाली की सत्यनिष्ठा को मजबूत करता है और इस तरह राजस्व हानि से बचाता है। इसकी मुख्य चिंताएं ये हैं कि ये नियम कर प्रभावों के संबंध में कर अनिश्चितता पैदा करते हैं और घरेलू तथा विदेशी निवेश के लिए नकारात्मक परिवेश बनाते हैं। दरअसल कर अपवंचन, गैर कानूनी तरीके अपनाना, जानबूझकर तथ्यों को छिपाना, गलत बयान और धोखाधड़ी है। ये सभी कर अपवंचन के अंतर्गत आते हैं जो कानून के तहत प्रतिबंधित हैं। वहीं कर परिहार के तहत कर से बचने में करदाता द्वारा की गई ऐसी कार्रवाइयां शामिल हैं जिनमें से कोई भी गैर कानूनी नहीं होती हैं या फिर कानून द्वारा प्रतिबंधित नहीं होती हैं। और कर शमन यानी कि टैक्स मिटिगेशन एक ऐसी स्थिति के संबंध में सकारात्मक शब्द है जहां करदाता शर्तों का पालन करके अपने कार्यों के आर्थिक परिणामों की जानकारी देते हुए कर कानून द्वारा उन्हें प्रदान किए गए राजकोषीय प्रोत्साहन का लाभ उठाते हैं। इस अधिनियम के तहत कर शमन की अनुमति है। अगली खबर है सार्वभौमिक बुनियादी आय यानी यूनिवर्सल बेसिक इनकम से। इस योजना के क्रियान्वयन में कई बाधाएं आ रही हैं। प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद ने भारत में असमानता की स्थिति रिपोर्ट जारी की है। इस रिपोर्ट में यूबीआई योजना के कार्यान्वयन में आ रही व्यवहारिक चुनौतियों पर प्रकाश डाला गया है और इन चुनौतियों में शामिल है लाभार्थियों की पहचान करना, उन्हें योजना में शामिल करना और कार्यान्वयन की निगरानी करना। यूबीआई के तहत प्रत्येक व्यक्ति को केवल नागरिक होने के नाते अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए एक बुनियादी आय का अधिकार दिया जाता है। ये न्यूनतम आय गारंटी का एक रूप है। इसका भुगतान आय के अन्य स्रोत होने के बावजूद किया जाता है। यूनिवर्सल बेसिक इनकम पर पहली बार वर्ष 2016-17 के आर्थिक सर्वेक्षण में चर्चा की गई थी। दरअसल इसके तीन घटक हैं: सार्वभौमिकता यानी कि सभी को एक समान आय प्रदान करना, शर्त रहित होना और माध्यम यानी कि प्राप्त करने वालों की पसंद का सम्मान करने के लिए नकद हस्तांतरण के रूप में सहायता प्रदान की जानी चाहिए। यूबीआई के पक्ष और विपक्ष में कई तर्क आए। पक्ष में कहा गया कि गरीबी और सुभेद्यता में कमी आएगी। इसके अलावा लाभार्थियों को विकल्प मिलता है क्योंकि इसके तहत नागरिकों को अपनी पसंद के हिसाब से कल्याणकारी राशि को खर्च करने की जिम्मेदारी सौंपी जाती है। क्योंकि इस प्रणाली में सभी व्यक्तियों को शामिल किया जाता है, इसलिए किसी भी व्यक्ति के छूट जाने की संभावना शून्य होती है। साथ ही इससे स्वास्थ्य, आय और अन्य संकटों में ये सुरक्षा कवच के रूप में कार्य करती है। लेकिन यूनिवर्सल बेसिक इनकम के विपक्ष में भी कुछ तर्क थे, जिसमें कहा गया कि लैंगिक मानदंड यूबीआई के वितरण को विनियमित कर सकते हैं, क्योंकि यूबीआई के रूप में प्राप्त राशि के खर्च पर पुरुषों का नियंत्रण होने की संभावना है। दूसरी बात यह थी कि यूबीआई बैंकिंग प्रणाली पर बहुत ज्यादा दबाव डाल सकती है। इसके अलावा समावेशन त्रुटि की 60% संभावना है, क्योंकि समृद्ध व्यक्ति योजना का लाभ उठा सकते हैं। बाजार के उतार चढ़ाव से नकद अंतरण की क्रय शक्ति गंभीर रूप से कम हो सकती है। और इन सभी तर्कों की वजह से अभी तक यूनिवर्सल बेसिक इनकम का आइडिया जो है वो कार्यान्वित नहीं हो पाया है। तो आइए अब बढ़ते हैं कुछ अन्य महत्वपूर्ण सुर्खियों की तरफ। उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन यानी नाटो, यूक्रेन पर रूसी आक्रमण की वजह से स्वीडन और फिनलैंड ने नाटो में शामिल होने के लिए आवेदन किया है। आपको बता दें कि नाटो एक ट्रांस अटलांटिक राजनीतिक और सैन्य संगठन है। ये लोकतांत्रिक मूल्यों को बढ़ावा देता है। ये विवादों के शांतिपूर्ण समाधान के लिए प्रतिबद्ध है। इसका गठन वर्ष उन्नीस सौ उनचास में उत्तरी अटलांटिक संधि पर हस्ताक्षर के साथ हुआ। इस संधि को वॉशिंगटन संधि के रूप में जाना जाता है। इस पर 12 संस्थापक सदस्यों ने हस्ताक्षर किए थे। उत्तरी अटलांटिक संधि अपना प्राधिकार संयुक्त राष्ट्र चार्टर के अनुच्छेद इक्यावन से प्राप्त करती है। वर्तमान में इसके 30 सदस्य हैं। नॉर्थ मैसेडोनिया वर्ष 2020 में शामिल होने वाला अंतिम देश था। अगली खबर है केंद्रीय पुरातत्व सलाहकार बोर्ड से। हाल ही में केंद्रीय पुरातत्व सलाहकार बोर्ड का पुनर्गठन किया गया है। इसके कार्य होंगे पुरातत्व से संबंधित सभी मामलों पर केंद्र सरकार को सलाह देना, पुरातत्व अनुसंधान का संचालन करने वाले भारतीय विश्वविद्यालयों एवं पुरातात्विक अध्ययन करने वाले अन्य संस्थानों तथा भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के बीच घनिष्ठ संपर्क को बढ़ावा देना, भविष्य के पुरातत्वविदों को प्रशिक्षण देना, एएसआई गतिविधियों के साथ राज्य सरकारों को व्यापक सहयोग देना। संस्कृति मंत्री इसके अध्यक्ष होंगे। अन्य सदस्यों में संस्कृति मंत्रालय और आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के अधिकारी, सांसद, राज्य सरकारों द्वारा नामित प्रतिनिधि आदि इसमें शामिल होंगे। बोर्ड की बैठक वर्ष में एक बार आयोजित होगी।
अगली खबर है एफडीआई से संबंधित प्रत्यक्ष विदेशी निवेश अंतर्वाह। भारत ने वर्ष 2021-22 में तिरासी दशमलव पाँच सात बिलियन डॉलर का सर्वकालिक उच्च एफडीआई अंतर्वाह प्राप्त किया है। कई आर्थिक सुधार और व्यवसाय करने में सुगमता संबंधी उपाय इसके मुख्य कारण रहे हैं। भारत में शीर्ष निवेशक देश हैं सिंगापुर, जिसने 27 प्रतिशत का योगदान दिया है, तथा उसके बाद अमेरिका ने 18 प्रतिशत और मॉरिशस 16 प्रतिशत एफ के लिए जिम्मेदार है। शीर्ष प्राप्तकर्ता क्षेत्र हैं कंप्यूटर हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर, और इसके बाद सेवा क्षेत्र तथा ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री शामिल है। एफडीआई प्राप्त करने वाले शीर्ष राज्यों और संघ राज्य क्षेत्रों में शामिल हैं कर्नाटक, जिसे सबसे ज्यादा एफडीआई मिला है लगभग 38 प्रतिशत, तथा उसके बाद महाराष्ट्र और तीसरे नंबर पर 14 प्रतिशत के साथ दिल्ली है। कागज आयात निगरानी प्रणाली PIMS। वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय ने प्रमुख कागज उत्पादों की आयात नीति को संशोधित कर दिया है। इसे मुक्त से कागज आयात निगरानी प्रणाली के तहत अनिवार्य पंजीकरण के अधीन मुक्त के रूप में नवीनीकृत कर दिया गया है। ये 1 अक्टूबर 2022 से प्रभावी होगी। इसके तहत 201 प्रकार के कागजों जैसे कि अखबारी कागज, हस्तनिर्मित कागज, लिफाफे आदि के आयात के लिए पंजीकरण कराना जरूरी होगा। इसमें currency paper, security printing paper आदि शामिल नहीं है। मंत्रालय के इस कदम से डंपिंग से जुड़ी चिंताओं को दूर करके घरेलू कागज उद्योग को संरक्षण प्रदान करने में मदद मिलेगी। व्यापार समझौतों के मद्देनजर अन्य देशों के माध्यम से वस्तुओं के दोबारा प्रवेश की निगरानी में सक्षम हो सकेंगे। इसके अलावा कागज उद्योग में मेक इन इंडिया पहल को बढ़ावा दिया जा सकेगा। रणनीतिक विनिवेश, स्ट्रेटेजिक डिसइन्वेस्टमेंट। सरकार ने भारत पेट्रोलियम के रणनीतिक विनिवेश के प्रस्ताव को वापस ले लिया है। सरकार ने इसका कारण बोलीदाताओं में रुचि की कमी को बताया है। पवन हंस और सेंट्रल इलेक्ट्रॉनिक्स के बाद रद्द होने वाला ये तीसरा रणनीतिक विनिवेश प्रस्ताव है। रणनीतिक विनिवेश का मतलब है किसी केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम यानी सीपीएसई के प्रबंधन नियंत्रण का हस्तांतरण करना, साथ ही उसमें सरकार की 50 प्रतिशत तक शेयरधारिता या फिर सक्षम प्राधिकरण द्वारा या फिर जिस भी प्राधिकरण को ये दी जा रही है उसमें निर्धारित उच्च प्रतिशत तक अंशधारिता की बिक्री। सीपीएसई का रणनीतिक विनिवेश निवेश और लोक परिसंपत्ति प्रबंधन विभाग यानी दीपम के अधिदेश का हिस्सा है। महामारी के कारण अधिगम और आय की हानि। एशियाई विकास बैंक के एक वर्किंग पेपर के अनुसार युवाओं में सीखने की कमी के कारण भारत के सकल घरेलू उत्पाद में दक्षिण एशिया में सबसे ज्यादा गिरावट देखी जाएगी। इससे वर्ष 2023 में जीडीपी के 10.5 बिलियन डॉलर का नुकसान होगा। ये वर्ष 2030 तक लगभग 99 बिलियन डॉलर के नुकसान का कारण बनेगी। ये आय के नुकसान के कारण वर्ष 2030 तक वैश्विक जीडीपी में 10 प्रतिशत की गिरावट से ज्यादा है। महामारी के चलते अधिगम और आय की हानि कई कारणों से देखी गई है, जैसे कि स्कूल का बंद होना, स्थिर इंटरनेट कनेक्शन तक पहुंच की कमी और अकुशल श्रम बल की ओर प्रवास करना।
भारत बिल भुगतान प्रणाली। भारतीय रिजर्व बैंक ने गैर बैंक भारत बिल भुगतान परिचालन इकाइयों के लिए न्यूनतम नेटवर्थ आवश्यकता को घटा दिया है। इसे 100 करोड़ रुपए से घटाकर 25 करोड़ रुपए कर दिया गया है। इस कदम के उद्देश्य हैं भारत बिल भुगतान प्रणाली के माध्यम से अधिक बिल भुगतान की सुविधा प्रदान करना, बीबीपीएस में गैर बैंक भारत बिल भुगतान परिचालन इकाइयों की भागीदारी को प्रोत्साहित करना शामिल है। भारत बिल भुगतान प्रणाली का संचालन भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम करता है। ये आरबीआई की अवधारणात्मक प्रणाली है। बीबीपीएस का उद्देश्य एक एकीकृत बिल भुगतान प्रणाली को लागू करना है। ये प्रणाली एजेंटों के नेटवर्क के माध्यम से ग्राहकों को अंतः प्रचालनीय और सुगम बिल भुगतान सेवाएं प्रदान करती है। साथ ही ये भुगतान के कई मोड सक्षम करती है और भुगतान की तत्काल पुष्टि प्रदान करती है। अर्थव्यवस्था साझाकरण। भारत शीघ्र ही अर्थव्यवस्था साझाकरण सेवाओं से जुड़े अभिकर्ताओं के लिए मानक घोषित कर सकता है। इसके लिए उत्तरदायी कारण उपभोक्ता की शिकायतों की बढ़ती संख्या और उपभोक्ता प्रणाली में डिजिटल कंपनियों की बढ़ती पहुंच है। अर्थव्यवस्था साझाकरण संगठनात्मक मॉडल्स की एक विशाल विविधता के लिए एक छत्रक शब्द है। इसमें वस्तुएं तथा सेवाएं तथा कौशल व स्थान साझा किए जाते हैं, उनका आदान प्रदान किया जाता है और उन्हें किराए पर या पट्टे पर दिया जाता है। शेयरिंग इकोनॉमी में किसी तरह का ऑनलाइन प्लेटफॉर्म शामिल होता है। ये प्लेटफॉर्म क्रेताओं और विक्रेताओं को जोड़ता है। इसमें शेयर्ड मोबिलिटी जैसे कि ओला या उबेर, को वर्किंग जैसे कि ऑफिस, वी वर्क, को लिविंग जैसे कि ओयो, स्टैंजा लिविंग आदि और फर्नीचर रिटेल जैसे घटक शामिल हैं। भारत में सड़क दुर्घटनाएं 2020 रिपोर्ट। ये रिपोर्ट सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने जारी की है। इस रिपोर्ट में कहा गया है कि यदि वर्ष 2018 में हुई मामूली वृद्धि को छोड़ दिया जाए तो वर्ष 2016 से सड़क दुर्घटनाओं की संख्या में गिरावट आई है। वर्ष 2019 की तुलना में वर्ष 2020 में रेड लाइट जंपिंग से सड़क हादसों में होने वाली मौतों में उन्यासी फीसदी की बढ़ोतरी हुई है। वर्ष 2020 में दुर्घटनाओं में महत्वपूर्ण कमी दर्शाने वाले राज्य केरल, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र और कर्नाटक हैं। रिपोर्ट के मुताबिक वर्ष 2020 में कोविड 19 प्रेरित लॉकडाउन के कारण कुल सड़क दुर्घटनाओं में 18 प्रतिशत और मौतों की संख्या में 12.84 प्रतिशत की गिरावट आई है। आईएनएस निर्देशक। आईएनएस निर्देशक चार विशाल सर्वेक्षण पोतों की परियोजना के अंतर्गत दूसरा पोत है। इसे हाल ही में लॉन्च किया गया है। ये पोत मुख्य रूप से बंदरगाहों और नौवहन मार्गों का व्यापक पैमाने पर तटीय और गहरे जल का हाइड्रोग्राफिक सर्वेक्षण करेंगे।
नेचुफू सुरंग सीमा सड़क संगठन ने नेचुफू सुरंग के उत्खनन कार्य के समापन के लिए सफलतापूर्वक विस्फोट किया। नेचुफू सुरंग बालीपारा चार दुआर तवांग रोड पर बनाई जा रही है। ये असम के बालीपारा को चीन की सीमा से लगे अरुणाचल प्रदेश के तवांग से जोड़ेगी। इसके उत्खनन को बीआरओ के प्रोजेक्ट वर्तक के तहत पूरा किया गया है। इसके साथ ही ये अंक समाप्त होता है। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, सुरक्षित दूरी बनाए रखिए, मास्क पहनिए, हाथ और चेहरा साफ रखिए, क्योंकि कोरोना अभी पूरी तरह से समाप्त नहीं हुआ है, इसलिए अपना और अपनों का विशेष ख्याल रखिए। और अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आ रहा है तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। और इसी अपील के साथ vision IAS की पूरी टीम आपसे इजाजत लेती है। नमस्कार, thank you for listening.